Hello students, welcome back to my YouTube channel Art Srijan classes. मेरा नाम रंजना गुप्ता है। आज हम आप लोगों को यूथ कंपटीशन का चैप्टर 5 मध्यकालीन चित्रकला का क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। क्वेश्चन नंबर 1 है, सही कालानुक्रम का चयन करें। ऑप्शन ए है ऋषभनाथ, अजितनाथ, पार्श्वनाथ, महावीर। ऑप्शन बी है अजितनाथ, ऋषभनाथ, पार्श्वनाथ, महावीर। ऑप्शन सी है ऋषभनाथ, पार्श्वनाथ, महावीर, अजितनाथ। ऑप्शन डी है पार्श्वनाथ, ऋषभनाथ, अजितनाथ, महावीर। तो ये किनके नाम दिए गए हैं? ये जैन तीर्थंकर के नाम हैं, ठीक है। तो प्रथम जैन तीर्थंकर कौन थे? ऋषभनाथ थे, ऋषभनाथ, ठीक है। और फिर उसके बाद क्या इसमें दिया है? द्वितीय हो गए अजितनाथ, ठीक है। तो ये हो गया ऋषभनाथ, अजितनाथ। और पार्श्वनाथ का क्या है? पार्श्वनाथ हो जाएंगे 23वें तीर्थंकर और महावीर 24वें तीर्थंकर। तो इसका सही क्रम ये है, ठीक है। ऑप्शन ए यहाँ पर ऋषभनाथ, अजितनाथ, पार्श्वनाथ, महावीर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा बौद्ध मूल ग्रंथ कई शाही इमारतों में चित्रित आकृतियों के अस्तित्व का वर्णन करता है? ऑप्शन ए है विनय पिताका, ऑप्शन बी है सुत्त पिताका, ऑप्शन सी है अभिधम्म पिताका, ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो बौद्ध मूल ग्रंथ कई शाही इमारतों में चित्रित आकृतियों का जो अस्तित्व का वर्णन है वो किसमें है? विनय पिताका में, ठीक है। विनय पिताका में इसका वर्णन मिल प्राप्त होता है। बौद्ध धर्म के बारे में विशद ज्ञान त्रिपिटकों से प्राप्त होता है और जिनकी भाषा पाली है, ठीक है। त्रिपिटक से ही पता चल जाता है कि इनकी संख्या 3 है, ठीक है। कौन कौन से हैं वे? विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक। सुत्त पिटक में जातक कथाओं का वर्णन मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौर पंचाशिका डैश द्वारा लिखा गया। ऑप्शन ए है वात्स्यायन, ऑप्शन बी है बिल्हड़, ऑप्शन सी है यशोधर पंडित, ऑप्शन डी है शशिकला। तो चौर पंचाशिका लिखा गया है बिल्हड़ के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लघु चित्रकला भारत के किस हिस्से में विकसित हुई थी? ऑप्शन ए है उत्तरी, ऑप्शन बी है उत्तर पश्चिम, ऑप्शन सी है पूर्वी, ऑप्शन डी है उत्तर पूर्व। तो लघु चित्रकला भारत के किस हिस्से में विकसित हुई थी? देखिए वैसे विकसित तो ये पश्चिम पश्चिम, भारत के पश्चिमी हिस्से में हुए थे, ठीक है। पर यहाँ पर ऑप्शन में पश्चिम दिया नहीं है, उत्तर पश्चिम दिया है। और लघु चित्रकला का प्रारंभ भारत के पूर्वी हिस्से में हुआ था, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी पूर्वी ये सही हो जाएगा। अगर यहाँ पश्चिम होता ऑप्शन में तो पश्चिम सही हो जाता, ठीक है। पूर्व मध्यकाल में पूर्वी भारत के बंगाल क्षेत्र में पाल राजाओं के शासनकाल में आठवीं शती से चित्रण की एक नई परिपाटी का प्रारंभ हुआ, जिसे हम पाल शैली के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांडू किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए है मध्य प्रदेश, ऑप्शन बी है कर्नाटक, ऑप्शन सी है महाराष्ट्र, ऑप्शन डी है झारखंड। तो मांडू मध्य प्रदेश में स्थित है, ठीक है, और मांडू जैन चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चालुक्य वंश की राजधानी यहाँ स्थित थी। ऑप्शन ए है हम्पी, ऑप्शन बी है बादामी, ऑप्शन सी है चोलमंडलम, ऑप्शन डी है चिदम्बरम। देखिए चालुक्य वंश की जो प्रारंभिक राजधानी बादामी थी, ठीक है, तो यहाँ पर बादामी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महावीर का जन्म चित्रित किया गया है। ऑप्शन ए है चौर पंचाशिका, ऑप्शन बी है दिव्यवदन, ऑप्शन सी है कल्पसूत्र, ऑप्शन डी है प्रज्ञा परमित। तो महावीर का जन्म चित्रित किया गया है कल्पसूत्र में, ठीक है। कल्पसूत्र में समस्त जैन तीर्थंकरों की जीवनी चित्रित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालकाचार्य कथा यह एक डैश हस्तलिखित चित्र है। ऑप्शन ए है बौद्ध, ऑप्शन बी है जैन, ऑप्शन सी है शिव, ऑप्शन डी है वैष्णव। तो कालकाचार्य कथा यह एक जैन हस्तलिखित चित्र है, ठीक है, यहाँ ऑप्शन बी जैन सही हो जाएगा। कालकाचार्य कथा क्या है? तो ताड़पत्रीय चित्रित ग्रंथ है, ठीक है, जो कि जैन धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाल के लघु चित्र इससे संबंधित थे। ऑप्शन ए है जैन धर्म, ऑप्शन बी है बौद्ध धर्म, ऑप्शन सी है हिंदू धर्म, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो पाल के लघु चित्र बौद्ध धर्म से संबंधित थे, ठीक है। पाल शैली का टाइम पीरियड 730 से ग्यारह सौ सत्तानवे ईस्वी है, यानी कि 8 से 12वीं शती ईस्वी। पाल शैली को मुख्यतः पोथी चित्रण शैली के रूप में भी जानते हैं, ठीक है। और पाल शैली के ग्रंथ बौद्ध धर्म की महायान शाखा का प्रतिनिधित्व करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालकाचार्य कथा और कल्पसूत्र में चित्रित किया गया है। ऑप्शन ए है बुद्ध लघु चित्र, ऑप्शन बी है जैन लघु चित्र, ऑप्शन सी है अजंता चित्रकला, ऑप्शन डी है बाघ गुफा चित्रकला। तो कालकाचार्य कथा और कल्पसूत्र में क्या चित्रित किया गया है? जैन लघु चित्र चित्रित किया गया है। यहाँ ऑप्शन बी जैन लघु चित्र सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस आस्था का नाम बताइए जो पाल राजाओं का भाग नहीं था। ऑप्शन ए है श्वेतांबर, ऑप्शन बी है महायान, ऑप्शन सी है तंत्रयान, ऑप्शन डी है वज्रयान। तो पाल राजाओं का भाग नहीं था श्वेतांबर, ये जैन धर्म से संबंधित संप्रदाय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध के मानवीय रूप में प्रतिमाएं या चित्र डैश में प्राप्त होती हैं। ऑप्शन ए है वज्रयान संप्रदाय, ऑप्शन बी है हीनयान संप्रदाय, ऑप्शन सी है महायान संप्रदाय, ऑप्शन डी है सिद्धयान संप्रदाय। तो बुद्ध की मानवीय रूप में प्रतिमाएं या चित्र महायान संप्रदाय में प्राप्त होती हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय लघु चित्र शैली की परंपरा कब अधिक फली फूली? ऑप्शन ए है आठवीं से सत्रहवीं शती ईस्वी, ऑप्शन बी है दसवीं से अठारहवीं शती ईस्वी, ऑप्शन सी है नौवीं से उन्नीसवीं शती ईस्वी, ऑप्शन डी है ग्यारहवीं से बीसवीं शती ईस्वी। भारतीय लघु चित्र शैली की परंपरा नौवीं से उन्नीसवीं शती ईस्वी में अधिक फली फूली थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से सही को चुनिए। ऑप्शन ए है विष्णु धर्मोत्तर पुराण में चित्रसूत के छह प्रकार के रंग बताए गए हैं। ऑप्शन बी है जैन शैली के चित्र दक्षिण भारत से संबंधित नहीं है, नहीं ये भी गलत है। ऑप्शन सी है पाल शैली के पोथी चित्र बौद्ध धर्म की महायान शाखा से संबंधित है। ऑप्शन डी है लिपाक्षी मंदिरों के चित्र वैष्णव धर्म पर आधारित है। तो इसमें से जो सही है वो है ऑप्शन सी, पाल शैली के पोथी चित्र बौद्ध धर्म की महायान शाखा से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध ने किस स्थान पर निर्वाण प्राप्त किया है? ऑप्शन ए है सारनाथ, ऑप्शन बी है कुशीनगर, ऑप्शन सी है नालंदा, ऑप्शन डी है बोधगया। गौतम बुद्ध ने निर्वाण प्राप्त किया था कुशीनगर उत्तर प्रदेश में। कब किया था? तो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध नालंदा किस राज्य में है? ऑप्शन ए है उत्तरांचल, ऑप्शन बी है बिहार, ऑप्शन सी है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन डी है मध्य प्रदेश।
तो प्रसिद्ध नालंदा कहाँ है? बिहार राज्य में है, ठीक है। और नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना गुप्त शासक कुमार गुप्त प्रथम ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन बौद्ध कला पर प्रकाश डालने वाला इतिहासकार तारानाथ थे। ऑप्शन ए है चीनी, ऑप्शन बी है तिब्बती, ऑप्शन सी है कश्मीरी, ऑप्शन डी है पाकिस्तानी। तो प्राचीन बौद्ध कला पर प्रकाश डालने वाले इतिहासकार कौन थे? लामा तारानाथ, ठीक। और ये क्या थे? ये क्या थे लामा तारानाथ? ये सोलहवीं सदी के तिब्बती इतिहासकार थे, ठीक है, सोलहवीं सदी के तिब्बती इतिहासकार थे। और लामा तारानाथ ने ही पाल शैली को पूर्वी शैली या नाग शैली नाम दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध भिक्षु किसमें रहते थे? ऑप्शन ए है विहार, ऑप्शन बी है स्तूप, ऑप्शन सी है मंडप, ऑप्शन डी है बस्तियों। तो बौद्ध भिक्षु किसमें रहते थे? विहार में, जिसे संघाराम भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध अपने उपदेश मुख्य रूप से किस भाषा में देते थे? ऑप्शन ए है पाली, ऑप्शन बी है मगधी, ऑप्शन सी है प्राकृत, ऑप्शन डी है शौरसेनी। बुद्ध अपने उपदेश मुख्य रूप से पाली भाषा में देते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन असंबद्ध है? ऑप्शन ए है सुरसुंदरी कहा, ऑप्शन बी है त्रिष्टिशला का पुरुष चरित, ऑप्शन सी है कथा सरित सागर, ऑप्शन डी है चौर पंचाशिका। तो इनमें से असंबद्ध क्या है? चौर पंचाशिका असंबद्ध है। चौर पंचाशिका क्या है? ये जैन शैली की सचित्र पोथी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय लघु चित्रों की परंपरा किस काल से आरंभ हुई? ऑप्शन ए है प्राचीन काल से, ऑप्शन बी है आधुनिक काल से, ऑप्शन सी है पूर्व मध्यकाल से, ऑप्शन डी है प्रागैतिहासिक काल से। तो भारतीय लघु चित्रों की परंपरा पूर्व मध्यकाल से आरंभ हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाल चित्रकारी में इनमें से किसे आधार के रूप में इस्तेमाल किया जाता था? ऑप्शन ए है कागज का पत्ता, ऑप्शन बी है ताड़ का पत्ता, ऑप्शन सी है लकड़ी का पत्ता, ऑप्शन डी है तांबे का पत्ता। तो पाल चित्रकारी में ताड़ का पत्ता या पाम लीफ, जिसे इंग्लिश में क्या कहते हैं, पाम लीफ कहते हैं, इसका प्रयोग किया जाता था।
ठीक है, इसकी माप की बात की जाए तो इसकी माप है बाईस दशमलव पाँच गुणे दो दशमलव पाँच इंच। ठीक है, और एक माप और इसकी है वो है बाईस दशमलव दो पाँच गुणे दो दशमलव दो पाँच इंच। ये दोनों माप एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, तो इसलिए आप इन दोनों माप को याद कर लीजिए। ठीक है, क्या है इनके माप? पहला है बाईस दशमलव पाँच गुणे दो दशमलव पाँच इंच, जो कि ऑथेंटिक माप है, पर एक माप और है बाईस दशमलव दो पाँच गुणे दो दशमलव दो पाँच इंच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध धर्म का कौन सा वर्ग बुद्ध को किसी भगवान के बजाय एक मानव के रूप में देखता है जिसने मोक्ष का तरीका खोजा था? ऑप्शन ए है वज्रयान, ऑप्शन बी है हीनयान, ऑप्शन सी है परशुयान, ऑप्शन डी है महायान। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हीनयान। हीनयान में क्या होता था? प्रतीकों को मानते थे, प्रतीकों को पूजते थे, बुद्ध के प्रतीकों को ही वो मानते थे। ठीक है, और महायान में क्या है? उसकी मूर्ति की पूजा होती थी। ठीक है, उसमें मूर्ति पूजा प्रधानता थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थीमबलम या तीर्थंकर डैश का प्रतीक एक हाथी है। ऑप्शन ए है अजीतनाथ, ऑप्शन बी है संभवनाथ, ऑप्शन सी है नेमिनाथ, ऑप्शन डी है महावीर। इसका राइट आंसर हो जाएगा अजीतनाथ। अजीतनाथ का प्रतीक एक हाथी है। ठीक है, और ये संभवनाथ का प्रतीक क्या है? तो संभवनाथ का प्रतीक घोड़ा है। और नेमिनाथ का प्रतीक क्या है? शंख है। महावीर का प्रतीक क्या है? तो सिंह है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचरक्षा सूत्र की हस्तलिपि का चित्रण किस परंपरा से संबंधित है? ऑप्शन ए है मुगल लघु चित्रकारी से, ऑप्शन बी है पाल लघु चित्रकारी से, ऑप्शन सी है दक्षिण लघु चित्रकारी से, ऑप्शन डी है जैन लघु चित्रकारी से। तो पंचरक्षा सूत्र की हस्तलिपि का चित्रण किससे संबंधित है? पाल लघु चित्रकारी से। ठीक है, किससे संबंधित है? पाल लघु चित्रकारी से संबंधित है। और पंचरक्षा सूत्र कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय लंदन में संग्रहित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताल पोथी चित्र पंचविंशति सहस्रिका का चित्रण हुआ। ऑप्शन ए है जैन शैली, ऑप्शन बी है मुगल शैली, ऑप्शन सी है पाल शैली, ऑप्शन डी है हिंदू शैली। तो पंचविंशति सहस्रिका का चित्रण पाल शैली में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस लघु चित्र पर अजंता का प्रभाव है? ऑप्शन ए है जैन लघु चित्र, ऑप्शन बी है राजस्थानी लघु चित्र, ऑप्शन सी है पाल लघु चित्र, ऑप्शन डी है मुगल लघु चित्र।
तो पाल लघु चित्र पर अजंता का प्रभाव है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाल शैली के संरक्षक कौन थे? ऑप्शन ए है चालुक्य, ऑप्शन बी है पाल शासक, ऑप्शन सी है शुंग शासक, ऑप्शन डी है चोल शासक। पाल शैली के संरक्षक पाल शासक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोथी चित्रों का निर्माण किन राजवंश ने कराया? ऑप्शन ए है पाल, ऑप्शन बी है गुप्त, ऑप्शन सी है जैन, ऑप्शन डी है हिंदू। तो पोथी चित्रों का निर्माण पाल राजवंश ने कराया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय लघु चित्रों की परंपरा किस काल से आरंभ हुई? ऑप्शन ए है प्राचीन काल से, ऑप्शन बी है आधुनिक काल से, ऑप्शन सी है पूर्व मध्यकाल प्राकृत से, ऑप्शन डी है प्रागैतिहासिक काल से। तो भारतीय लघु चित्रों की परंपरा पूर्व मध्यकाल प्राकृत से आरंभ हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्व मध्यकालीन प्राकृत कला के ऑप्शन ए है चित्रों में लय और गति का पूर्ण अभाव है, ऑप्शन बी है चित्र लय एवं गति पूर्ण है, ऑप्शन सी है चित्रों में भावों का पूर्ण अभाव है, ऑप्शन डी है चित्र उच्च कोटि के हैं। तो पूर्व मध्यकालीन कला के चित्रों में भावों का पूर्ण अभाव है, यहाँ ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध ग्रंथ विनय पीठिका किस भाषा में लिखा गया? ऑप्शन ए है हिंदी, ऑप्शन बी है अपभ्रंश, ऑप्शन सी है पाली, ऑप्शन डी है संस्कृत। बौद्ध ग्रंथ विनय पीठिका लिखा गया है पाली भाषा में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म का मुख्य बड़ा मंदिर निम्नलिखित में से किस प्रांत में है? ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी है बिहार, ऑप्शन सी है पंजाब, ऑप्शन डी है मध्य प्रदेश। तो बौद्ध धर्म का मुख्य बड़ा मंदिर कहाँ है? बिहार में है, ठीक है, जिसे महाबोधि मंदिर भी कहते हैं। और पाल वंश के शासक देवपाल ने बिहार राज्य के बोधगया नामक स्थान पर बौद्ध धर्म का महाबोधि मंदिर का निर्माण करवाया था, ठीक है, जो भारत में स्थित सबसे बड़ा एवं मुख्य मंदिर बौद्ध धर्म का माना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में लघु चित्रों की शुरुआत किसने की? ऑप्शन ए है राजपूत, ऑप्शन बी है मुगल, ऑप्शन सी है पाल, ऑप्शन डी है मौर्य। भारत में लघु चित्रों की शुरुआत पाल शासकों ने की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाल शैली के चित्रों का प्रमुख विषय क्या है? तो पाल शैली के चित्रों का प्रमुख विषय बौद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम लघु चित्र किस पर बनाए गए? ऑप्शन ए है कागज, ऑप्शन बी है ताड़पत्र, ऑप्शन सी है कांच, ऑप्शन डी है वस्त्र।
सर्वप्रथम लघु चित्र बनाए गए ताड़पत्र पर, यानी कि पाम लीफ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाल पोथी चित्रों का विषय है। ऑप्शन ए है पाल राजाओं का जीवन परिचरित, ऑप्शन बी है नवाबों का दरबार, ऑप्शन सी है बुद्ध का जीवन चरित, ऑप्शन डी है चैतन्य महाप्रभु का जीवन चरित। पाल पोथी चित्रों का विषय है बुद्ध का जीवन चरित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाल चित्रकला किस प्रदेश की है? ऑप्शन ए है नेपाल की, ऑप्शन बी है उड़ीसा की, ऑप्शन सी है बिहार की, ऑप्शन डी है बंगाल की। तो पाल चित्रकला किस प्रदेश की है? बंगाल की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोथी चित्रण का प्रारंभ किस शैली से हुआ? ऑप्शन ए है राजपूत, ऑप्शन बी है पाल, ऑप्शन सी है जैन, ऑप्शन डी है मुगल। पोथी चित्रण का प्रारंभ पाल शैली से हुआ, ठीक है। और पाल शैली में कितने ग्रंथ चित्रित हुए हैं? तो 24 ग्रंथों का चित्रण हुआ है। पाल शैली में 24 ग्रंथ चित्रित हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस भाग में लघु चित्रण विकसित हुआ? ऑप्शन ए है उत्तर भारत, ऑप्शन बी है पूर्वी भारत, ऑप्शन सी है दक्षिणी भारत, ऑप्शन डी है पश्चिमी भारत। देखिए, हमने अभी आपको बताया यहाँ पर पहले कि लघु चित्रण विकसित हुआ कहाँ हुआ, तो पश्चिमी भारत में हुआ था, ठीक है। पर अभी इसके पहले जो क्वेश्चन आया था उसमें ऑप्शन में पश्चिमी भारत नहीं था, तो इसलिए पूर्वी भारत को सही कर दिया था। पर यहाँ ऑप्शन में पश्चिमी भारत है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पश्चिमी भारत। लघु चित्रण पश्चिमी भारत में विकसित हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक का सूची दो से मिलान करें। तो इसमें तीर्थंकर और उनके प्रतीक दिए गए हैं, ठीक है। इसका क्या करना है? मिलान करना है। चलिए मिलान करते हैं। अभी आपको, आप लोगों को इसके प्रतीक और तीर्थंकरों के प्रतीक और इनका रंग ये आपको याद करना पड़ेगा, क्योंकि ये एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ऋषभनाथ का प्रतीक है सांड, पार्श्वनाथ का प्रतीक क्या है? सांप है, और महावीर का सिंह है, तो नेमीनाथ का प्रतीक है शंख, ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सित्तनवासल का गुफा मंदिर निम्नलिखित धर्मों में से एक को समर्पित था। दिए गए विकल्पों में से उसकी पहचान करें। ऑप्शन ए है हिंदू, ऑप्शन बी है इस्लाम, ऑप्शन सी है बौद्ध, ऑप्शन डी है जैन।
तो सित्तनवासल गुफा जैन धर्म से संबंधित गुफा है, ठीक है। देखिए, सित्तनवासल गुफा तंजौर तमिलनाडु के पुदुकोट्टै नामक स्थान से 16 किलोमीटर दूर कावेरी नदी के तट पर स्थित है, ठीक है। और इसकी खोज किसने की? तो सित्तनवासल गुफा की खोज 1934 ईस्वी में प्रोफेसर डुब्रिल ने की थी और सर्वप्रथम इस गुफा को टी एस गोपीनाथ ने देखा था, ठीक है। सित्तनवासल की गुफा सर्वप्रथम किसने देखी? टी एस गोपीनाथ ने देखी थी। और सित्तनवासल का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो सित्तनवासल का शाब्दिक अर्थ है जैन संत सिद्धों का निवास स्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कल्पसूत्र किस धर्म का धार्मिक पाठ है? दिए गए विकल्पों में से पहचान करें। ऑप्शन ए है जैन, ऑप्शन बी है हिंदू, ऑप्शन सी है पाल, ऑप्शन डी है बौद्ध। तो कल्पसूत्र जैन धर्म का धार्मिक पाठ है, ठीक है। इसमें क्या है? जैन तीर्थंकरों के जीवन चरित्र का वर्णन है, ठीक है। और कल्पसूत्र के रचयिता कौन है? तो भद्रबाहु है। कल्पसूत्र की रचना भद्रबाहु ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के नवीनतम गुफा मंदिरों को किसको समर्पित किया गया था? ऑप्शन ए है बौद्धों को, ऑप्शन बी है जैनों को, ऑप्शन सी है हिंदुओं को, ऑप्शन डी है इस्लामों को। भारत के नवीनतम गुफा मंदिरों को जैनों को समर्पित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैन धर्म की सबसे प्राचीन सचित्र पांडुलिपि का रचना काल क्या है? ऑप्शन ए है 1060 ईस्वी, ऑप्शन बी है 1105 ईस्वी, ऑप्शन सी है ग्यारह सौ इक्यावन ईस्वी, ऑप्शन डी है 1020 ईस्वी। जो जैन धर्म की सबसे प्राचीन सचित्र पांडुलिपि है वो है औदर नियुक्ति वृत्ति, ठीक है, जिसका रचना काल है 1060 ईस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैन शैली को पश्चिमी भारतीय शैली किस विद्वान ने कहा? ऑप्शन ए है रायकृष्ण दास, ऑप्शन बी है ईवी हैवेल, ऑप्शन सी है आनंद कुमार स्वामी, ऑप्शन डी है रविंद्रनाथ टैगोर। तो जैन शैली को पश्चिम भारतीय शैली आनंद कुमार स्वामी ने कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैन चित्रकला के प्रसिद्ध स्रोत बताएं। ऑप्शन ए है पंचदशी, ऑप्शन बी है धम्मपद, ऑप्शन सी है कामसूत्रम, ऑप्शन डी है कल्पसूत्र। तो इनमें से जैन चित्रकला के प्रसिद्ध स्रोत हैं कल्पसूत्र, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभ्रंश शैली में अंग प्रत्यंग बने हैं। ऑप्शन ए है कोमल, ऑप्शन बी है स्थिर और जकड़े, ऑप्शन सी है गीतमय, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो अभ्रंश शैली में अंग प्रत्यंग कैसे बने हैं? स्थिर और जकड़े बने हैं, ठीक है।
इसमें अंग प्रत्यंग कैसे बने हैं? स्थिर और जकड़े, और इसमें सवचस्म चेहरों का अंकन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलोरा की प्रसिद्धि का कारण है। ऑप्शन ए है चित्र शैली, ऑप्शन बी है धार्मिक विषय वस्तु, ऑप्शन सी है कैलाश मंदिर, ऑप्शन डी है नटराज की मूर्ति। तो एलोरा की प्रसिद्धि का कारण है कैलाश मंदिर, जिसे एलोरा की जान भी कहा जाता है, ठीक है। देखिए एलोरा की गुफा संख्या 16 में कैलाश मंदिर स्थित है, ठीक है। एलोरा की गुफा संख्या 16 को कैलाश मंदिर के नाम से जाना जाता है और जिसका निर्माण राष्ट्रकूट राजा कृष्णराज प्रथम ने करवाया था, ठीक है। यह मंदिर एडप्सिल, जिसे एकाश्म या जिसे मोनोलिथिक शैली भी कहते हैं, इस शैली में ये निर्मित है। इसकी स्थापत्य योजना द्रविड़ शैली के सन्निकट है और यह गुफा शैव धर्म से संबंधित है। कैलाश मंदिर का जो माप है वो है 142 फीट लंबाई है इसकी और इसकी चौड़ाई 66 फीट है और ऊंचाई 100 फीट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता के चित्र संबंधित हैं। ऑप्शन ए है बुद्ध से, ऑप्शन बी है शिव से, ऑप्शन सी है विष्णु से, ऑप्शन डी है दलाई लामा से। तो अजंता के चित्र संबंधित है बौद्ध धर्म से, ठीक है, बुद्ध से संबंधित है। देखिए इस क्लास में यूथ कंपटीशन का चैप्टर 5 के 50 क्वेश्चन तक सॉल्व करा दिए गए हैं। अब नेक्स्ट क्लास में इसके आगे के क्वेश्चन सॉल्व कराए जाएंगे। तब तक के लिए इसी तरह पढ़ते रहिए और रिवीजन करते रहिए। Thank you so much.